तो हेलो साथियों, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल Success Junction एक कदम सफलता की ओर में। मेरा नाम है अतुल शुक्ला और हम लेकर के आ गए हैं आपके लिए महत्वपूर्ण अपडेट है। मध्य प्रदेश शिक्षा विभाग में एक भर्ती आने वाली है, चवालीस सौ तिहत्तर यानी चार हज़ार चार सौ तिहत्तर प्री प्राइमरी शिक्षा विभाग में भर्ती आने वाली है, जिसकी योग्यता केवल केवल बारहवीं रखी गई है। बिना डीएड और बीएड वाले भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। मध्य प्रदेश शिक्षा विभाग में बड़ी भर्ती यहाँ पर निकलने वाली है और हर कोई इसमें आवेदन कर सकता है, ठीक है। अदर स्टेट वाले भी इसमें आवेदन कर सकते हैं। हालांकि आरक्षण पर लेकर के अभी यहाँ पर बातचीत चल रही है, लेकिन आप लोग तैयार रहिएगा। चवालीस सौ तिहत्तर प्री प्राइमरी पर यहाँ पर आपकी भर्ती निकलने वाली है। तो चलिए पूरी अपडेट देखते हैं। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे कि सही समय पर सारी जानकारी आप तक पहुँच सके। आइए देखते हैं क्या अपडेट आज निकल करके आई है अखबार में और कब से कब तक यह भर्ती आने की संभावना है शिक्षा विभाग में। देखिए तो ये आज की अपडेट है। देखिए, आंगनबाड़ी की तर्ज पर इन्हें सहायिका पदनाम दिया जाएगा। चवालीस सौ तिहत्तर प्री प्राइमरी कक्षाओं के लिए आया की भर्ती यहाँ पर आई हुई है। काम कुछ ज़्यादा होगा नहीं आपका, ठीक है। पेमेंट भी लगभग ठीक ठाक पेमेंट आपको मिलेगा। जो आपके प्राइमरी के शिक्षक होते हैं उनके बराबर आपको पेमेंट मिलने वाला है। चलिए देखते हैं पूरी जानकारी। स्कूल शिक्षा विभाग द्वारा चवालीस सौ तिहत्तर स्कूलों में प्री प्राइमरी कक्षाएं चालू की जा रही हैं। इनमें इतने ही पदों पर आया की भर्ती की जाएगी। आंगनवाड़ी की तर्ज पर इन्हें सहायिका पदनाम दिया जाएगा। इसके लिए मंत्रालय में बुधवार को बैठक होगी। इन स्कूलों में नर्सरी, आपका के जी वन, के जी टू कक्षाएं संचालित की जाएंगी। केवल तीन कक्षाएं यहाँ पर संचालित की जाएंगी प्री प्राइमरी में। नर्सरी, के जी वन और के जी टू कक्षाएं संचालित की जाएंगी। इन सहायिकाओं का काम बच्चों की स्कूल में देखभाल करना, कक्ष को व्यवस्थित रखना और शिक्षिकाओं की अनुपस्थिति में या ज़रूरत पड़ने पर जितने भी बच्चे होंगे उन बच्चों को पढ़ाना भी होगा। भर्ती के लिए इनकी शैक्षणिक योग्यता बारहवीं पास तय की गई है। केवल बारहवीं ही आपकी होनी चाहिए। बैठक में लोक शिक्षण, राज्य शिक्षण केंद्र के अधिकारी भी मौजूद रहेंगे। स्कूल शिक्षा विभाग से जुड़े नीतिगत मामलों पर भी चर्चा की जाएगी। यानी कि बुधवार को एक बैठक होने वाली है और लगभग ये सब कुछ तय हो चुका है कि भाई आया की जो भर्ती है इनको सहायिका उपनाम दिया गया है मध्य प्रदेश शिक्षा विभाग में। तो सहायिका की भर्ती यहाँ पर आपकी आई हुई है। बिना बीएड और डीएड की यह वैकेंसी है। जो लोग भी यहाँ पर हैं, मतलब कि जो लोग शिक्षा की विभाग की तैयारी कर रहे हैं, गर्ल्स, ज़्यादातर इसमें गर्ल्स को ही लिया जाएगा। तो गर्ल्स जो हैं उनके लिए यह बड़ा सुनहरा अवसर होने वाला है। साथ ही साथ में आपको आपके सबसे नज़दीक जो विद्यालय होगा, आपके सबसे नज़दीक नज़दीक जो विद्यालय होगा उसमें ही आपको ज्वाइनिंग मिलेगी, जिससे कि आप आसानी से वहाँ पर आ जा सकें और समय पड़ने पर कभी भी आपको वहां पर बुलाया जा सकता है। अब ये मत सोचना कि ये चपरासी की वैकेंसी है, चपरासी की वैकेंसी बिल्कुल नहीं है। ये एक तरह की सहायिका की वैकेंसी है। यानी कि जो वहां पर प्री प्राइमरी में जितने भी शिक्षक होंगे, जितनी मैडम होंगी, उन वो अगर नहीं आती हैं तो आपको वहां पर बुलाया जाएगा और आपको जो है बच्चों की देखभाल करना होगा, ज़्यादा कुछ उसमें करना नहीं है, ठीक है। देखिए आरक्षण की बात को लेकर के यहाँ पर आरक्षण को स्पष्ट करने के लिए कहा गया है। सहायिकाओं की भर्ती को लेकर के मध्य प्रदेश अनुसूचित जाति जनजाति अधिकारी कर्मचारी संघ अजाक्स ने सरकार के सामने यह मांग रखी है कि इनमें आरक्षण को लेकर के आरक्षण को लेकर स्थिति स्पष्ट की जाए। प्रांतीय प्रवक्ता विजय शंकर श्रवण ने बताया कि नियमानुसार पदों में आरक्षण होना चाहिए। यह भी मांग है कि ये पद स्थायी श्रेणी के हैं, इसलिए आउटसोर्स की बजाय नियमित भर्ती होनी चाहिए। ये आपके स्थायी श्रेणी के हैं, ऐसा नहीं है कि आपको संविदा पर रखा जा रहा है, संविदा पर बिल्कुल नहीं रखा जा रहा है। यहाँ पर आप बिल्कुल नियमित तरीके से यहाँ पर आपकी ज्वाइनिंग होगी और नियमित तरीके से आप पूरा अपना टाइम पूरा करेंगे, पूरा अपनी जॉब करेंगे। कभी भी ऐसा नहीं है, ना ही आपको अतिथि की तरह कभी भी बीच में से हटाया जाएगा। अगर नियमित कोई शिक्षक आ जाता है तो ऐसा इसमें बिल्कुल नहीं है। ये आपकी नियमित भर्ती है, इसलिए आउटसोर्स की बजाय नियमित भर्ती जिस तरह से की जाती है उस तरह से भर्ती की जानी चाहिए। एस सी एस टी के यहाँ पर अजाक्स ओ बी सी वाले सब लोग मिलकर के यहाँ पर आरक्षण की मांग कर रहे हैं कि जो आरक्षण जैसे नियमित भर्तियों में लागू होता है वैसा आरक्षण इसमें भी लागू होना चाहिए। अब बाकी जो भी जानकारी मिलेगी हम बुधवार को आपको बताएंगे। बुधवार को इसका अपडेट फाइनली आ जाएगा और कब तक यह वैकेंसी आएगी वो भी पता चल जाएगा। सैलरी की बात करते हैं तो सैलरी के लिए आपको परेशान नहीं होना है। जितनी सैलरी आपके प्राइमरी टीचर्स की होती है लगभग लगभग उसके आसपास थोड़ा बहुत दो चार हज़ार रुपये कम ज़्यादा वहाँ पर होगा, इतनी ही आपकी सैलरी यहाँ पर मिलने वाली है। ठीक है, तो बहुत जल्दी ये वैकेंसी आने वाली है, जैसे ही आएगी हम तुरंत आपको सूचित कर देंगे। उसके लिए ज़रूरी है कि आप वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ठीक है, थंबनेल में सही लिखा था, यहाँ पर शिक्षकों की भर्ती नहीं है, शिक्षा विभाग में ये भर्ती है। ठीक है ना, ध्यान रखना, नहीं तो कहीं आपको शिक्षा शिक्षकों की प्री प्राइमरी की वैकेंसी आने वाली है। ठीक है ना, तो यहाँ पर ये आपकी महत्वपूर्ण अपडेट थी जो हमने आपको बता दिया। लगातार अपडेट पाने के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नीचे Telegram चैनल के लिंक दी है, Telegram चैनल को भी ज्वाइन कर लें। वहाँ पर हम आपके लिए वर्ग दो वालों के लिए फ्री में स्टडी मटीरियल प्रोवाइड कराते हैं। Success Junction Live के नाम से Telegram चैनल है। चलिए मिलते हैं किसी नई अपडेट के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।